हेलो फ्रेंड्स, दशहरे की आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। दशहरे के दिन जहां सब लोग रावण जला रहे होते हैं और जो दशहरे का त्यौहार है बुराई पे अच्छाई की जीत का त्यौहार है, जिसमें अपन ये कहते हैं कि जितनी भी बुराइयां हैं उन सबको जला डालें। लेकिन एज ए हेल्थ स्पेशलिस्ट मैं आपसे एक ही रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि इस दशहरे पर अपने अंदर जितनी बीमारियां हैं एटलीस्ट आप उनका डायग्नोसिस बनाएं, उनके बारे में पता करें और उनका इलाज शुरू करें। क्योंकि ये तो नहीं कह सकते कि बीमारियां आज की आज ख़त्म हो जाएंगी या बीमारियों को आज जला डालें, बट ज़रूर ये कर सकते हैं कि हम हेल्थ चेकअप लें, क्योंकि हम सारे फेस्टिवल मनाने को तैयार हैं, होली, दिवाली, दशहरा, तीज, राखी, बट हम कभी हेल्थ फेस्टिवल नहीं मनाते हैं। पूरे साल भर में एक बार अगर हम हेल्थ फेस्टिवल मनाने का डिसीजन करते हैं तो ये आपके और आपके परिवार के लिए बहुत ही शुभ होगा, क्योंकि सबसे पहले क्या है, निरोगी काया, पहला सुख निरोगी काया, उसके बाद ही सब कुछ आया। यानी कि अगर आपका हेल्थ ही आपके साथ नहीं है तो आप किसी भी चीज़ को एंजॉय नहीं कर सकते, आप कोई फेस्टिवल नहीं मना सकते, आप कोई और चीज़ को घूमने फिरने को और किसी चीज़ को एंजॉय नहीं कर सकते। इसलिए हेल्थ इज़ आवर प्रायोरिटी. और एज ए हेल्थ स्पेशलिस्ट हम आपको एक ही चीज़ सजेस्ट करते हैं कि अपनी हेल्थ को सुपर प्रायोरिटी में रखिए और उसके लिए अगर आपको थोड़े से पैसे खर्च करने पड़ते हैं तो बिल्कुल मत झिझकिए, ज़रूर अपने ऊपर जो लिमिटेड पैसा है वो ज़रूर खर्च कीजिए और अपनी जांचें ज़रूर करवाइए। और as a female health specialist और एज ए गायनेकोलॉजिस्ट एक ही सजेशन मैं देना चाहूँगी कि फीमेल्स परिवार का सेंटर होती हैं, अगर वो अपनी जांच पहले कराने में आगे रहती है तो ऑटोमेटिकली उसके पति की और उसके बच्चों की जांचें हो ही जानी है। क्यों? क्योंकि सबसे पहले फीमेल का डिसीजन, अ, पूरे परिवार में चलता है और फीमेल अगर अपने लिए अवेयर है तो ऑटोमेटिकली उसको पता है कि उसके पति की हेल्थ भी उतनी इंपॉर्टेंट है जितनी कि उसकी और बाकी बच्चों की भी उतनी ही इम्पॉर्टेंट है। तो सजेशन ये है कि साल में सिर्फ एक बार अपना एनुअल हेल्थ चेकअप करवाना है। डेट आप डिसाइड कर लीजिए, जब भी आपको कंफर्टेबल हो आप तब करवा सकती हैं। और उसके अंदर सिंपल ब्लड टेस्ट के अलावा एक सोनोग्राफी यानी पूरे पेट की सोनोग्राफी जिसे कि अल्ट्रासाउंड होल एब्डोमेन या सोनोग्राफी होल एब्डोमेन बोला जाता है, ज़रूर करवाइए। और एज अ फीमेल आपको सर्वाइकल कैंसर की जांच ज़रूर करवानी चाहिए जिसे कि पैप स्मीयर बोला जाता है, जो साल में एक बार कराने के बाद तीन साल तक वैलिड होती है, यानी कि ये जांच तीन साल में एक बार होती है। तो आप सोचिए कि एक जांच आपको तीन साल तक प्रोटेक्शन देती है सर्वाइकल कैंसर से। और आपको ये जानकर बहुत बड़ा आश्चर्य होगा कि सर्वाइकल कैंसर एक ऐसा कैंसर है जिसके लिए जांच अवेलेबल है, लिक्विड पैप स्मीयर अवेलेबल है और उसी के लिए टीका भी अवेलेबल है।
कैन यू इमेजिन कि किसी कैंसर के लिए वैक्सीन अवेलेबल है और वो वैक्सीन की सिर्फ तीन डोज लगती है और वो कम से कम आपको सत्तर अस्सी परसेंट उसका प्रोटेक्शन देती है। तो सोचिए कि अगर कोई ऐसा कैंसर है जिसकी वैक्सीन और टेस्ट अवेलेबल है, लेकिन भारत का दुर्भाग्य देखिए कि we are number one in the cervical cancer. सोचिए कि हम कितना लापरवाह हैं अपने स्वास्थ्य के लिए, फीमेल्स कितना इग्नोर करती है अपने आप को, और जिस कैंसर की वैक्सीन और टेस्ट अवेलेबल हैं बहुत पहले डायग्नोसिस बनाने के लिए, उसमें हम लोग टॉप कर रहे हैं। We are top most in the cervical cancer. तो ये तो आप ही लोगों को प्रण लेना पड़ेगा, आप ही लोगों को स्टेप उठाना पड़ेगा, पहले अपनी जांच करानी पड़ेगी, अपनी आप जांच कराएंगी, बच्चों को वैक्सीन लगवाएंगी और अपने मदर और मदर इन लॉ का भी आप ध्यान रखेंगी, तो डेफिनेटली अपन भारत को कैंसर मुक्त कर सकते हैं, सर्वाइकल कैंसर में हम नीचे आ सकते हैं। इसके अलावा अगर आप एक सोनोग्राफी अपने पेट की पूरी करवाती हैं तो बच्चेदानी की जांच हो जाती है, अंडेदानी की जांच हो जाती है, लीवर में, किडनी में और भी कहीं कोई प्रॉब्लम चल रही होती है तो वो भी अपने को पता चल जाती है, क्योंकि ओवेरियन कैंसर का बहुत लंबे समय तक पता नहीं चल पाता है। इसलिए अगर आप समय पे सोनोग्राफी कराती हैं तो बहुत जल्दी आपको पता चल जाता है कि अंडेदानी के अंदर कोई गांठ बन रही है या कोई समस्या चल रही है। आप जानकर बड़ा आश्चर्य होगा कि जब यूट्राइन फाइब्रॉइड्स बनते हैं तो बहुत लंबे समय तक एसिम्टोमेटिक होते हैं, यानी कि जो बच्चेदानी की गांठ होती है वो बहुत लंबे समय तक आपको पता ही नहीं चलता कि पेट के अंदर क्या पल रहा है। You are very much surprise to know कि रिसेंटली हमने एक योगा टीचर को ऑपरेट किया था जिसका साढ़े तीन किलो का फाइब्रॉइड था। कैन यू इमेजिन, साढ़े तीन किलो का एक बच्चा होता है, अब पेट के अंदर आप साढ़े तीन किलो की गांठ लेकर घूम रहे हैं और आपको पता ही नहीं चल रहा कि आपके पेट के अंदर गांठ है। तो this much surprising cases also comes to us. So और कई बार ऐसे केसेस भी आते हैं जैसे सर्वाइकल कैंसर का दो तीन दिन पहले हमने केस देखा कि जो फोर्थ स्टेज में हमारे पास आया, यानी उसका सर्वाइकल कैंसर लीवर में, लंग्स में, फेफड़ों में सब जगह फैल चुका है। अब ये बिल्कुल होपलेस सिचुएशन है जहाँ हम लोग कुछ नहीं कर सकते, सिर्फ कीमोथेरेपी दे सकते हैं और उसकी जो एवरेज एज है अब बहुत ही कम रह गई है। और वही ये अगर पहले जांच करवाती और स्टेज वन में भी हमें पता चलता तो सिंपल बच्चेदानी के ऑपरेशन से, जो दूरबीन से संभव है, उसकी जान बचाई जा सकती थी और उसको कुछ भी नहीं होता, सिंपल ऑपरेशन से पूरा कैंसर बाहर निकल जाता। तो अगर आप जांच अपने समय पे करवाते हैं तो आप अपने और अपने परिवार की सुरक्षा कर सकते हैं। तो ये डिसीजन आपके हाथ में है कि आप क्या चाहते हैं, क्योंकि अगर आपका शरीर स्वस्थ है तभी बाकी कुछ सब आपको अच्छा लगेगा। तो ये आज ही आपको डिसाइड करना है कि रावण जलाना है या अपनी बीमारियां जलानी है। रावण ज़रूर जलाइए, लेकिन अपने अंदर जो बीमारियां और जो भी प्रॉब्लम्स चल रही है उनका डायग्नोसिस ज़रूर कीजिए और उनका इलाज ज़रूर लीजिए। और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो आपको बहुत सारी जानकारियाँ आपको मिलती रहेंगी, ताकि आप अपने और अपने परिवारजनों के स्वास्थ्य की देखभाल बहुत अच्छे से कर पाएँ। फिर मिलेंगे आपसे एक नए वीडियो में, तब तक हैप्पी दशहरा।